एगाईस वेलकम टो वरोहन टेकनलोलीज चनल तो आज के हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले के ग्रोए एप के अंदर मार्केट कब ओपन होता है और कब क्लोज होता है आज की वीडियो में हम यही सब जानेगे दोस्तों आपसे चोटी सी रिक्वेस्ट है के आप हमारे चनल में फर्स टाम है तो चनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और कमेंट्स भी जरू करना कोई भी डाउट होता है और एक और बार बता दूंगे शेर मार्केट क्लोज भी होता है जैसे इसकुल में छुटी होत तक मार्केट ओपन होता है और यह अक्सर होता भी है लेकिन कुछ लोगों यह नपसक्ता होता है कि मार्केट जो है सुबह 9 बजे से ले के दो फिर की चार बिजे तक open हो जाता है ठीक है तो वो कैसे होता है मैं आपको बता देता हूँ भारत में guys क्या rules regulation है जब आप trading करते हो या share खरीते हो और guys जो market होता है वो Saturday Sunday off होता है या तो फिर किसी festival पे market close होता है उस दिन आप trading नहीं कर सकते हो और कोई festival ऐसे होते हैं जैसे क लाइक दिवाली हो गई तो दिवाले की दिन market open एक घंडे के लिए भी हो सकता है जैसे 26 जनवरी होगी 15 अगस हो गई तो इन दिनों में market close होता है और timing तो मैंने बता ही दिया है कि timing जो होता है 9.15 से लेके 3.30 बज़े तक होता है लेकिन market 9 बज़े के से open होता है जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं इस वीडियो के अंदर जान सा समझना गाईस 9 से लेके 9.15 का समय गाईस उसको हम बोलते है जिसे pre open session भी कहते है हम लोग ये session जो होता है वो तीन पार्ट में divide होता है तो वो पार्ट कौन-कौन से हम जानते है और बीच में क्या होता है ये भी जाने के 9 बज के 9-8 बजे के बीच में जो उसे order collection time केते है हम लोग आप किसी भी stroke का limit order या market order इस time periods में लगा सकते है सुबे के time देन आता है 9 से 12 का time इसे हम order matching periods भी बोलते है देन गाईस लास्ट आता है 9 बज के 15 मिनिट का समय जिसमें 9 activity zone इसको हम कह सकते है इसमें कोई भी activity नहीं ह होती है देन इसके बाद आता है normal trading session जो सवा 9 से 3.5 के बीच में होता है जिसमें आप trade खरी सकते हो और बेज सकते हो यह official time में तो आपको time का पता चल गया होगा लेकिन guys मैंने जैसा की starting में बताया आपको market 9 बजे से लेके 4 बजे तक के बीच में खुला रहता है तो वो कैसे तीन बजे के तीन चालिस के बीच में guys इस time period में जो closing price होती उसको settlement किया जाता है then guys finally आता है post market session जो तीन चालिस से लेके दोफेर की चार बजे दक चलता है जिसमें हम market order किसी भी price में लगा सकते हैं share को buy और sale कर सकते है then चार बजे बाद guys market जो हे close हो जाता है totally फिर अगले द से लेके दोफेर की साड़े तीन या चार बजे तक मतलब नो सुबह नो से चार बजे तक के बीच में market open रेता है ठीक है I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी कोई भी doubt हो तो comments जरूर करना चैनल पर first time है तो subscribe भी करना वीडियो भी like जरूर करना thank you for watching this video